अलो दोस्तों नमस्कार सुवागत आपका फिर से हमारे नहीं विलोग में दोस्तों आज मैं आया हूँ अमरसर के जलिया वाला बाग में ये वही जलिया वाला बाग है जहां पर जनरल डैर ने लगबग पांच जार भाड़तियों लोगों को मोत के गाट उदा रहा था दरसल बात है उन दिनों की जब हमारा देश जो है अंग्रेजों का गुलाम हुआ करता था तो अंग्रेजों ने एक कानून परित किया 1919 में रोल एक्ट तो उसी कानून का विरोध हमारे भाड़तियों लोगों ने किया तो उन विरोध करता में एक थे सीफुदिन किचलू तो किचलू को अंग्रेजों को गिरफतार कर लिया तो उसकी गिरफतारी के जो विरोध में कुछ बाड़तिया लोग लगभग पांच जार क्या सपास वैकती जल्या वाला बाग में सब आगा विजन कर रहे थे तो वहां भे होता क्या है ये बात लगती है पता जनला डायर को और वहां पर अपने जो है 90 सेनिकों के साथ आता है और लगभग 1650 राउंड 1650 राउंड गोलियों को जाए फायर करता है कुछ लोग जो है मोस से बचने के लिए यहां पर एक कुवा है उसक्वे में चिपते हैं तो वह जैसे ही उपर नीचे गिरते हैं तो वहां भी बहु और आज भी उन गोलियों के निसान मोजूद है दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ मैं आपको यहां का पूरा एरिया दिखाऊंगा कि कहा क्या क्या हो आता हूँ कुवा भी दिखाऊंगा और जहां पर उस दिवार पर जो निसान है गोलियों को भी दिखाऊंगा ज़वान साथी थे ये उनी लोगों के चितरी यहां पर बनाए गए जो जलिया वाला हत्यकांड में मारे गए जैसे ही मैं यहां से बाहर निकलता हूं मुझको बार एक बहुत बड़ा गार्डन देखनों को मिलता है गार्डन के बाद मैं पहुंच जाता हूँ यहां के एक मुझक में उस मुझक में 1914 से 1918 के बीच कि सभी गाथाओं का वर्णन हैं जितने विजुद हुए उनका परमान आपको यहां देखनों को मिल जाएगा और यहां पर एक तामबा और पीतल का जो एक कासे की परतिमा बनाई हुई है आप यहां आकर उस परतिमा को देख सकते हैं ये देखें मेरे सामने लोग यहां पर जो है सेल भी भी ले रहे हैं बाकिया सेल भी लेना मना है तो आप यहां आ सकते हैं इसके बाद हम चलते हैं आगे इसके बाद है मुजियम को देखने के बाद मैं आपको लेकर चलता हूँ जालिया वाला बाग के उस कुए में जिस कुए में लोगों ने जनरल डायर की गोलियों से बचने के लिए छलांग लगाई थी क्योंकि जब जनरल डायर अंदादूंद फाइरिंग करा रहा था तो लोगों ने अपने जान बचाने के लिए उस कुए में छलांग लगाई और छलांग लगाने से कुछ लोगों की मर्ति हो गई कुछ लोगों को गोलिया लगी तो आप यूडियों में बने रहिएगा मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो कुवा दोस्तो आप जो मेरे सामने देख रहे हैं ये वही कुवा है जिसमें लोगों ने छलांग लगाई थी अब यहां की सरकार ने इस कुए के जो है चारुत तरप एक इंटो की चार दिवारी करा दी है और इसमें सीसे भी लगवा दिय सीसे लगाने का मुख्या करण क्या रहा क्योंकि यहां लोग इस कुवे में पैसे डालते थे जो भी परियटक यहां पर घूमने आते थे वे इस कुवे में पैसे डालते हैं इसी परकार सरकार ने यहां यह सीसे लगवा दिये और चार दिवारी करवा दिये ताकि कोई इसम मिट्टी अंदिसमें अंदर ना जाए दोस्तो आप देख सकते हैं यही वो कुवा है दोस्तो इस कुवे को देखने के बाद मैं आपको लेकर चलता हूँ उस दिवार पर जिस दिवार पर आज भी गोलियों के निशान मुझूद है अद्दादून फाइरींग होने के बाद जो गोलिय दिवार पर लगी वो दिवार आज भी यहाँ पर मौझूद है आप मेरे पीछे देख सकते हूँ यही वो दिवार इस पर गोलियों के निशान मुझूद है यह देखे जो वाइट लाइनिंग हो रही है इसके अंदर जो सुराक है यह उनित गोलियों के निशान है जो उस समय फैरिंग हुई थी आज भी आखे जो है सरकान इसको कैप्टर करने के लिए इस दिवार को मुडिफाई नहीं किया दोस्तों इसके बाद मैं आपको लेकर चलता हूं साइकिट नंबर के मुजियम में जहां पर आपको बहुत कुछ देखने हो को मिलेगा को चलते हैं साइकिट नंबर के मुजियम में आपको देखने हो मुजियम में जाने हो चैने होरा हम के लिए कि अच्छी का झार का झाल पहला की अच्छी का झाल पहला पहला को अच्छी का है दोस्तों सेगर नमबर का मीजम देखने के बाद हम फिर से दूसरी तरफ घूम कर आए मुझको यहाँ पर एक दिवार ओड देखने को मिली जिस पर भी गोलियों की निसान मौजूद थे क्योंकि जनरल डायर के 90 सनिक थे तो अपने अलग-अलग दल में बटे हुए थे और जिसको जहाँ पर भी करंतिकारी दी के उन्होंने वहाँ पर फाइरिंग की तो एक दिवार आप यह भी देख सकते हैं क्योंकि इस पर भी गोलियों की निसान मौजूद है सेग्ड नंबर की दिवार को देखने के बाद मैं पहुंच जाता हूँ एक असमारक के पास क्योंकि यह असमारक जो है काफी उंचा है और यह पानी के अंदर बनाया गया है और इस पानी में जो है कमल के फूल के लिए है तो आप भी यहां आगर देख सकते हैं जैसा ही मैं असमारक के पास से निकलता हूँ तो मुझको सामने एक तीसरी दिवार देखने को मिलती है क्योंकि जिस तीसरी दिवार पर भी काफी गोलियों के निसान थे अब मैं आपको वो तीसरे नंबर की दिवार भी दिखाता हूँ जिस पर भी गोली के निसान मुझूद है यह देखिए यह वो तीसरी नंबर की दिवार है यहाँ पर भी फारिंग होई और गोलियों के निसान आज भी मुझूद है दोस्तों तीसरी नंबर की दिवार को देखने के बाद मैं पहुंच आता हूँ एक बरगद के पेड़ के नीचे बरगत के पेड़ के नीचे मुझे को देखने को मिलते हैं यहाँ पर बहुत थी बल्लैक रंग के असमारक जिस पर हमारे हिंदुस्तानियों के नारे लिखे हैं यूगि आजाजी के समय जो हमारे ककरांतिकारी हुआ करते थे उनके नारे यहाँ पर लिखे हुए हैं तो आप वीडियो को रोक कर इनको पढ़ सकते हैं तो दोस्तो आपको अगर हमारा वो लोग अच्छा रगा तो आप हमारे चला को सुस्क्राइब करके गंटे उड़न दबा सकते हैं में तब तक के लिए जहीन में तो सकते हैं